अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से भी होंगे और मज़े में भी होंगे। तो जी आज का vlog जो है वो बहुत मज़े का होने वाला है क्योंकि मैं आज आप लोगों के साथ काफ़ी सारी रेसिपीज़ शेयर कर रही हूँ। मेरे घर पे कुछ गेस्ट आ रहे थे तो सो I decided कि मैं जो है वो रेसिपीज़ रिकॉर्ड करती हूँ और आप लोगों से भी शेयर करती हूँ कि मेन्यू में मैं क्या बना रही हूँ। तो चलते हैं यहाँ पे हमारी फ़र्स्ट रेसिपी की तरफ जो कि है Mutton karahi की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, आप लोग इसको लाजमी ट्राई करें, बहुत मज़े की बनती है। यहाँ पे मैंने almost one and half K G mutton लिया, उसमें चार से पाँच टमाटर जो है वो मीडियम साइज़ के लिए थे, मैंने उनको काट के मैंने बीच में ऐड कर दिया। इसके साथ यहाँ पे इसमें मैं ऐड करूँगी चार जवे तकरीबन मैंने गार्लिक के ऐड किया। अच्छा, मैंने इसी तरह से ऐड कर दिए थे। मोस्टली जब मैंने किसी चीज़ को प्रेशर करना होता है तो मैं गार्लिक इसी तरह से ऐड कर देती हूँ। आप इस चीज़ में मुझे बिल्कुल भी जज मत करें क्योंकि मैं थोड़ी सी लेज़ी हूँ इस मामले में, मैं मोस्टली गार्लिक ऐसे ही यूज़ करती हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले ऐड किए हैं, एक बादियान का टुकड़ा, दो से तीन लौंग, एक जो है मैंने कड़ी पत्ता ऐड कर दिया इसके अंदर। उसके साथ one tablespoon two tablespoon almost मैंने इसमें सॉल्ट का ऐड किया है। इसके साथ ही इसमें जाएंगे प्याज, तकरीबन चार मैंने प्याज लिए थे मीडियम साइज़ के, उनको भी इस तरह से कटिंग करके बीच में ऐड कर दिया। उसके बाद इसमें ऐड किया पानी। पानी ऐड करने के बाद आपने इसको ऑलमोस्ट पंद्रह मिनट के लिए प्रेशर करना है। प्रेशर करने के बाद इसको मैंने कढ़ाई में कन्वर्ट कर लिया था और इसमें मैंने तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून भर के जो है वो योगर्ट के ऐड कर दिया। उसके बाद इसको अच्छे से हमने मिक्सअप कर लेना है। पानी जो हमने इसका बेसिकली ड्राई कर लेना है। अच्छा, बेसिकली ये जो कढ़ाई है ये जो है ग्रीन चिलीज़ ब्लैक पेपर में ही कुक होती है। इसमें आपने रेड चिली पाउडर बिल्कुल भी ऐड नहीं करना। इसकी जो बेस्ट चीज़ है वो यही है कि इसमें रेड चिली पाउडर नहीं डलता, इस वजह से इसका बिल्कुल डिफरेंट फ्लेवर होता है। इसमें जिंजर जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड होता है। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक बड़ा टुकड़ा लिया था जिंजर का, उसके साथ मैंने लिए थी तीन से चार ग्रीन चिलीज़। अच्छे से इनका मैंने पेस्ट बना लिया कूट के और वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो इसकी वजह से जो हमने इतना ज़्यादा अदरक इसमें ऐड करना है उससे इसका फ्लेवर इतना इन्हेंस होगा, इसकी फ्रेगनेंस इतनी ज़बरदस्त होगी। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है इस कढ़ाई की, आप लोग इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मैंने तकरीबन हाफ टेबल स्पून इसमें मैंने गरम मसाला पाउडर ऐड किया, उसके साथ वन टेबल स्पून इसमें मैंने कोरिएंडर पाउडर ऐड किया, वन टेबल स्पून भर के मैंने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर दिया। तो बेसिकली इसमें जो अच्छा फ्लेवर आएगा वो हमारी ब्लैक पेपर से और ग्रीन चिली से आएगा, और उसके अलावा जो अदर देन हमने इसमें अदरक की इतनी ज़्यादा क्वांटिटी ऐड की है उससे आएगा। अच्छे से इसको मिक्सअप कर लेंगे। इसके बाद इसमें हमने घी ऐड करना है। कोई भी कढ़ाई जब आप लोग बना रहे हों, चाहे वो चिकन हो चाहे वो मटन हो, ट्राई किया करें कि उसमें घी यूज़ किया करें, ऑयल मत यूज़ करें, क्योंकि घी से जो इसका फ्लेवर इन्हेंस होता है वो ऑयल से नहीं होता। तो यहाँ पे मैं भी इसमें घी ऐड करूँगी। और हमारी कोई भी जब हम कढ़ाई बनाते हैं तो उसमें घी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा जाती है, तभी उसकी लुक वाइज भी बेस्ट होती है और टेस्ट वाइज भी उसकी जो है वो बेस्ट होती है।
तो इसमें ज़्यादा सा जो वो घी यूज़ होता है। तो यहाँ पे हमने इसमें घी ऐड कर लेना है, तकरीबन पाँच से छः भर के चम्मच हमने इसमें घी के ऐड करने हैं। और उसके बाद हमने इसको अच्छे से मिक्सअप करके तकरीबन आधे घंटे के लिए कवर करके रख देना है। हल्की सी आंच पे आपने इसको कवर करके रख देना है, उसमें इसकी भुनाई भी हो जाएगी और जो हमने इसमें अदरक और ग्रीन चिलीज़ ऐड की हैं उनका फ्लेवर भी मटन में चला जाएगा। तो ज़बरदस्त सी हमारी कढ़ाई जो है वो रेडी हो जाएगी। तो ये थी मेरी सबसे फर्स्ट रेसिपी। तो जिस चैनल पर जो नहीं हो मेरे चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक शेयर किया करें, कमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताया करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ जो है वो कैसी लगती हैं। वीडियोस को मेरी शेयर लाजमी किया करें और vlog अच्छे लगते हैं या रेसिपीज़ ये भी लाजमी बताया करें। चलते हैं जी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। अच्छा, यहाँ पे मुझे बनानी थी दो चीज़ें जिसमें मुझे चिकन मैरिनेट करना था। एक मुझे चाउमीन बनाना था और सेकेंडली मुझे जो है fries बनानी थी, लावा fries. तो मुझे उन दोनों के लिए बिल्कुल सेम चिकन मैरिनेट करना था, लेकिन यहाँ पे मुझे सिर्फ कटिंग स्टाइल डिफरेंट था। chicken chowmein के लिए मैंने स्ट्रिप्स में, लॉन्ग स्ट्रिप्स में चिकन की कटिंग की थी और fries के लिए जो है मैंने क्यूब कटिंग की थी। इस वजह से मुझे इनकी सेपरेटली जो है वो करनी पड़ी थी मैरिनेशन, अदरवाइज़ इनकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो बिल्कुल सेम थे। तो यहाँ पे मैंने एक एग लिया था, उसको अच्छे से बीट करके हाफ हाफ मैंने दोनों में डाल दिया था। उसके बाद वन टेबल स्पून मैंने डाला था ब्लैक पेपर, उसके साथ वन वन टेबल स्पून ही मैंने दोनों में कॉर्नफ्लोर का ऐड किया था। इसके साथ यहाँ पे मैंने थोड़ा सा almost two to three pinch जो है मैंने बेकिंग पाउडर दोनों में ऐड किया था। इसके बाद यहाँ पे मैंने सोया सॉस ली थी, तकरीबन one and half table spoon इसमें मैंने सोया सॉस के ऐड किए थे। मैं कोई भी चीज़ जब चिकन की इस तरह के बनाती हूँ तो उसमें मेरी मोस्टली जो मैरिनेशन होती है वो सेम एज ऐसे ही होती है और ये बहुत ज़बरदस्त सी मैरिनेशन है, बहुत मज़े का चिकन बनता है इससे, जूसी, टेंडर और फ्लेवरफुल। तो यहाँ पे मैंने वन वन टेबल स्पून इसमें मैंने विनेगर ऐड किया है। उसके साथ मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया क्योंकि सोया सॉस में भी सॉल्ट होता है। इसके साथ तकरीबन टू टू टेबल स्पून मैंने इसमें ऑल पर्पज़ फ्लावर मैदा जो होता है वो भी ऐड कर दिया। उसके बाद इसको मिक्सअप करें और इसको रख दें मैरिनेट मैरिनेट करके। टाइमिंग का बिल्कुल भी कोई इशू नहीं, अगर आपने सुबह में कोई चीज़ बनानी है आप इसको रात में मैरिनेट कर सकते हैं, अगर आपने रात में बनानी है तो आप मॉर्निंग में कर सकते हैं। मैंने सुबह सुबह इनको मैरिनेट करके रख दिया था और रेसिपीज़ जो थी वो मुझे रात में रेडी करनी थी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने रेडी किया था चाउमीन। चाउमीन के लिए यहाँ पे मैंने two to three table spoon जो है वो ऑयल ऐड किया था। अगर आप लोग मेरी सेपरेटली रेसिपी देखना चाहते हैं चाउमीन की तो मेरे पेज पर मौजूद है, आप वो भी देख सकते हैं जाके। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है ये, बहुत मज़े का चाउमीन जो है आपका रेस्टोरेंट स्टाइल घर पे रेडी होगा। यहाँ पे मैंने तकरीबन थोड़ा सा अदरक और लहसुन और उसके साथ ग्रीन चिलीज ली थी, तीनों को चॉप करके मैंने इसमें ऐड कर दिया। इसको आपने सौटे करना है, तकरीबन इतना सा सौटे करना है कि इसकी हल्की सी फ्रेगनेंस है, almost thirty second to forty seconds लगते हैं और आपको अच्छी सी फ्रेगनेंस जो है जिंजर गार्लिक की वो आना शुरू हो जाती है। इसी पॉइंट पे आपने इसमें चिकन ऐड कर देना है।
चिकन ऐड करने के बाद तकरीबन पाँच मिनट तक आप इसको कुक करेंगे तो चिकन आपका डन हो जाएगा। उसके बाद वेजिटेबल्स की बारी आती है, तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने कैरेट्स ऐड कर दिए हैं। कैरेट सबसे पहले ऐड इसलिए किया क्योंकि इसको कुकिंग प्रोसीजर थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो दो तीन मिनट के लिए हम इसको रखेंगे कि ये थोड़ी सी नरम हो जाए। बहुत ज़्यादा सोगी नहीं करनी है, बस हल्का सा हमने इसको टच देना है, सॉफ्ट सा। उसके साथ यहाँ पे मैंने चिकन स्टॉक लिया। मैंने एक चिकन का पीस लेके हाफ़ कप जो है स्टॉक रेडी कर लिया है। आप चाहे तो ऐसे कर लें, चाहे तो हाफ़ कप पानी में एक नोट क्यूब ऐड कर दें तो आपका चिकन स्टॉक जो है वो ज़बरदस्त सा रेडी हो जाएगा। उसके बाद मैंने इसमें oyster sauce half tablespoon add किया है, टू टेबल स्पून मैंने इसमें बारबेक्यू सॉस ऐड किया है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी सिंपल केचप, किसी भी कंपनी के लेके ऐड कर सकते हैं आप। ऑलमोस्ट टू टेबल स्पून मैंने इसमें केचप ऐड कर दिया है। इसके साथ इसमें विनेगर जाएगा, विनेगर भी इसमें टू टेबल स्पून की क्वांटिटी में जाएगा। इसके बाद इसमें चिली गार्लिक जाएगी। अगर आपके पास चिली गार्लिक नहीं है तो आप सिंपल केचप और उसके साथ चिली फ्लेक्स मिक्स करके ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपके पास अवेलेबल है तो टू टेबल स्पून आपने इसमें केचप डालनी है, चिली केचप। इसके साथ टू टेबल स्पून इसमें सोया सॉस का ऐड कर दिया मैंने। बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी है, आप लोग इसको लाजमी लाजमी ट्राई करें। इसमें मैंने तकरीबन one and half tablespoon जो है ब्लैक पेपर ऐड किया है। हाफ टेबल स्पून मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया था। सॉल्ट इसलिए ज़्यादा ऐड नहीं किया क्योंकि ऑलमोस्ट हर सॉस जो हमने केचप, चिली केचप सब डाली है, सब में सॉल्ट की अच्छी खासी क्वांटिटी होती है, तो इसलिए सॉल्ट इसमें ज़्यादा नहीं जाएगा। उसके बाद आपने अच्छा सा मिक्सअप कर लेना है और ये आपकी चाउमीन की बेस रेडी हो चुकी है। तो जी ये जो बेस है, आप अगर सिंपल मैक्रोनी बना रहे हैं किसी भी शेप के, किसी भी किस्म के, तो आप उसमें ये बेस रेडी करके ऐड कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े की जो है आपकी ये मैक्रोनी वगैरह रेडी होंगे इससे। यहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स ली थी जिसमें कि कैप्सिकम, ग्रीन ऑनियन और कैबिज थी। तीनों को मैंने एक जैसी कटिंग की। आप किसी भी स्टाइल में कर सकते हैं, क्यूब में भी कटिंग कर सकते हैं, स्ट्रिप्स में भी कटिंग कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तकरीबन आपने मैक्सिमम एक मिनट के लिए इसको मिक्सअप करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना, अदरवाइज़ आपके वेजिटेबल्स बिल्कुल सौगी हो जाएंगे और उनका क्रंच ख़त्म हो जाएगा। अगर इनका क्रंच ख़त्म हो गया तो ये बिल्कुल भी मज़े की नहीं लगेंगे और पानी भी छोड़ देती हैं। इसलिए मैक्सिमम आपने एक मिनट के लिए इनको मिक्सअप करना है। स्पैगेटीज़ जो भी आपने बॉयल किया हुआ है मैक्रोनीज वो ऐड करने हैं, इसका मिक्सचर ऐड करना है और एक मिनट आपने इसको कवर कर के रखना है। Then आपके जो है चाउमीन वो रेडी हो जाएगा। इसके बाद हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। नेक्स्ट रेसिपी में यहाँ पे मैं बनाऊँगी चिकन जो मैंने मैरिनेट किया था सेम उसी प्रोसीजर के साथ। तो ये चिकन जो है मैंने बनाना है फ्राइज़ के लिए, जो लावा फ्राइज़ बनानी है उसके लिए। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट के लिए हम इस चिकन को जो है फ्राई करेंगे। इतने में ही हमारा चिकन जो है वो डन हो जाएगा। उसके बाद हम अपनी वाइट सॉस रेडी कर लेंगे।
वाइट सॉस के लिए यहाँ पे मैंने सेम उसी पैन में बटर ऐड कर दिया। तकरीबन थ्री टेबल स्पून मैंने यहाँ पे बटर लिया था। इसमें आपने लाजमी बटर लेना, ऑयल या घी ऐड नहीं करना, बटर से ही इसका जो है वो फ्लेवर आता है। यहाँ पे बटर में हम लोगों ने ऑल पर्पज़ फ्लोर ऐड कर देना है, आलमोस्ट दो से तीन खाने के चम्मच, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करना। दो चम्मच जो है वो इनफ होते हैं आपकी स्लरी बनाने के लिए, जो आपने वाइट सॉस की स्लरी रेडी करनी है। इसको अच्छे से एक मिनट के लिए कुक कर लें और बटर के साथ, ताकि इसका जो कच्चापन है वो स्मेल ही ना करे और वो ख़त्म हो जाए। उसके बाद आपने इसमें थोड़ा थोड़ा करके मिल्क ऐड करना है, एकदम से आपने ज़्यादा सा दूध ऐड नहीं करना। दो दो तीन तीन टेबल स्पून से ज़्यादा मिल्क आपने इसमें ऐड नहीं करना, अदरवाइज़ इसमें छोटी छोटी सी गुठलियाँ जो है वो बन जाती हैं। तो आप थोड़ा थोड़ा सा दूध ऐड करते जाएँ, उसके बाद अच्छे से इसको मिक्सअप करते जाएँ ताकि आपकी ज़बरदस्त सी जो है वो स्लरी रेडी हो जाए। जैसे आपकी स्लरी रेडी हो जाएगी, आपने इसमें हर्ब्स ऐड करने हैं। सबसे पहले इसमें मैंने मिक्स हर्ब्स ऐड किए हैं, उसके बाद थोड़े से पार्सले ऐड किए हैं। आलमोस्ट हाफ टेबल स्पून की रेशो से मैंने ये सब चीज़ें इसमें ऐड की थी। उसके बाद इसमें मैंने पेपरिका पाउडर ऐड किया। पेपरिका पाउडर बहुत थोड़ा सा जाएगा। उसके साथ ही इसमें जाएगी थोड़ी सी स्पाइसेस। अच्छा, यहाँ पे मैंने इसमें ऑर्गेनो भी ऐड किया था। सबसे मज़े का फ्लेवर इसमें ऑर्गेनो से ही आता है, इसलिए इसको आपने कंपलसरी ऐड करना है। उसके बाद आपने इसको अच्छे से मिक्सअप कर लेना है। मिक्सअप करने के बाद आपने इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ी सी ब्लैक पेपर ऐड कर देनी है, तो आपकी ज़बरदस्त सी वाइट सॉस जो है वो रेडी हो जाएगी। ऑप्शनल है, आप इसमें चीज़ ऐड करना चाहें या ना करें। मैंने इसमें ऐड की थी क्योंकि उससे थोड़ी सी रिच जो है वो फ्लेवर आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए मैंने इसमें चीज़ भी ऐड की थी। आप लोग स्किप भी कर सकते हैं या कम क्वांटिटी में भी ऐड कर सकते हैं, बिल्कुल आपकी अपनी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर मेरी स्लरी जो है वो बिल्कुल ज़बरदस्त रेडी हो चुकी है। इसके बाद इसमें मैंने दो तकरीबन चीज़ स्लाइसेस ऐड किए थे। उसके बाद थोड़ी सी चेडर चीज़ जो है वो मैंने श्रेड करके इसमें ऐड कर दी थी। मेरी जो स्लरी है वो थोड़ी सी थिक ज़्यादा हो गई थी, इसमें जो मैंने चीज़ ऐड की थी ये थोड़ी सी चंकी रह गई थी, बिल्कुल मेल्ट नहीं हुई थी। पता नहीं ऐसा क्यों हुआ था, लेकिन फ़र्स्ट टाइम मेरे साथ ऐसा हुआ, अदरवाइज़ बिल्कुल ठीक स्लरी बनती है। तो इसमें थोड़ी सी कहीं कहीं से जो है ना वो चंक्स रह गए थे। उसके बाद यहाँ पे मैंने fries रेडी की थी और fries के ऊपर मैंने ऐड कर दिया था चिकन, और चिकन के ऊपर मैंने जो है मैंने स्लरी रेडी की थी, जो वाइट सॉस रेडी की थी वो ऐड कर दी थी। तो ये ज़बरदस्त से हमारे चीज़ी fries रेडी हो चुके थे। कुछ रेसिपीज़ जो है मैं आप लोगों के साथ सेपरेटली शेयर करूँगी क्योंकि वो मैंने सेपरेटली बनाई थी, और कुछ रेसिपी स्किप भी हो चुकी थी। ये कबाब की रेसिपी मैंने स्किप कर दी थी क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट था। और ये इतने मज़े का पुलाव है कि मतलब बहुत ही मज़े का पुलाव है, तो इसकी रेसिपी मैं आप लोग के साथ डेफिनेटली फिर कभी शेयर करूँगी। कबाब के साथ ये पुलाव बनता है स्मोकी फ्लेवर के साथ और बहुत ही मज़े का पुलाव बनता है। ये बिल्कुल डिफरेंट सी रेसिपी है। उसके बाद मैंने ये फ़िश भी बनाई थी, इसकी रेसिपी भी मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ कुछ दिन के अंदर अंदर शेयर कर दूँगी। तो जिसके बाद गेस्ट आ चुके थे और हम लोगों ने फिर खाना खाया। और यहाँ पे मैंने सैलड बनाया था जो कि बहुत मज़े का बना था, इंशाल्लाह इसकी रेसिपी भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इसके अलावा डेज़र्ट बनाया था, चॉकलेटी डेज़र्ट था, ये भी बहुत मज़े का था।
तो एनीवेज़ उसके बाद जो मैं आपके साथ गिफ्ट शेयर करती हूँ, यहाँ पर मोहम्मद zayyan के जो खाला आई थी वो इसके लिए कुछ गिफ्ट्स लेकर आई थी, तो मैंने सोचा कि ये भी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि इसके क्या गिफ्ट्स आए हैं। और यहाँ पर ये मेरे साथ ही बैठा हुआ था और जब मैं चीज़ें निकाल रही थी तो ये हर चीज़ इसी के पास जा रही थी इसी तरह से। मतलब बच्चे को होता है कि शायद जो भी चीज़ वो नहीं देखता उसको होता है कि बस मुझे सबसे पहले मिल जाए। तो एनीवेज ये इसके टॉयज़ थे, इसके ये एनिमल्स की शेप्स की शेप्स थी। इसके अलावा इसके कुछ कपड़े थे जिसमें सबसे पहले ये रोम्पर है, ये समर में है, इसके काम आएगा। उसके अलावा एक ये रोम्पर है, ये बहुत ज़बरदस्त है और बहुत इसका कलर भी और स्टफ़ भी दोनों मुझे बहुत पसंद आए हैं। उसके अलावा ये स्वेटर है, स्वेटर का कलर भी मुझे बहुत पसंद आया और स्टाइल भी। उसके अलावा जो है ये रोम्पर है, ज़िपर स्टाइल था, ये भी माशाल्लाह से बहुत प्यारा है। कपड़े माशाल्लाह से सभी बहुत प्यारे थे मोहम्मद zayyan के। उसके अलावा इसका एक ट्रैक सूट था। इसके अलावा ब्लैंकेट था, ब्लैंकेट का जो है वो कलर थोड़ा सा लाइट है तो इसलिए मैं इसको अभी फ़िलहाल यूज़ नहीं करवा रही हूँ कि गंदा <laughs> कर देगा, और अदरवाइज़ बहुत प्यारा ब्लैंकेट है। इसके ऊपर छोटे से रैबिट्स बने हुए थे। उसके अलावा जो है कुछ चीज़ें थी खाने वाली, कुछ नट्स थे, चॉकलेट्स थी। अच्छा चॉकलेट्स देख के, क्योंकि चॉकलेट मेरी मोस्ट फेवरेट चीज़ है, लेकिन ये है कि ऑब्वियसली इससे वेट बहुत गेन होगा, तो मैं ये सोच रही थी इतनी ज़्यादा चॉकलेट्स मैं नहीं खानी है क्योंकि इंसान को बिल्कुल भी चॉकलेट्स पसंद नहीं है। तो अब पता नहीं देखें वेट कितना गेन होता है। तो खैर उसके अलावा कुछ मेरे लिए गिफ्ट्स थे। मेरे लिए जो है ये ट्रे थी, it's basically जो है ड्राई फ्रूट्स के लिए भी यूज़ हो सकती है और वैसे भी यूज़ हो सकती है, मतलब सॉसेस वगैरह ऐड करके आप इसमें कोई फ्राइड चीज़ भी सर्व कर सकते हैं। दो प्लेट्स ये थी एक ही शेप में, दो डिफरेंट साइजेस में थी। उसके अलावा मोहम्मद zayyan के लिए गाड़ियाँ थी छोटी छोटी सी। उसके अलावा एक प्यारी सी छोटी सी रिंग थी मोहम्मद zayyan की, जिसका केस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और रिंग भी माशाल्लाह से बहुत प्यारी है। तो खैर ये गिफ्ट्स थे कुछ मोहम्मद zayyan के लिए और कुछ मेरे लिए थे। तो ये आज का vlog था जो कि उम्मीद आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाजमी शेयर करें वीडियोस, और चैनल पर जो भी नहीं हुआ वो subscribe भी लाजमी करें, वीडियो को लाइक शेयर किया करें और कमेंट सेक्शन में भी मुझे लाजमी बताएं कि आपको मेरा vlog आज का कैसा लगा है। तो मैं याद रखें, अपना बहुत सा ख्याल रखें। मेरी तरफ से आप सबको अल्लाह हाफिज़।